हेलो फ्रेंड्स, welcome here. आज मैं जो shopping bag बनाने वाली हूँ तो उसके लिए ये मैंने मेन कपड़ा लिया हुआ है। तो इसकी मैं लंबाई आपको बताती हूँ, मेज़र कर ले रही हूँ। लंबाई इसकी आ रही है थर्टी फोर इंचेस और चौड़ाई बताती हूँ मेज़र करके। चौड़ाई इसकी आ रही है सत्रह इंचेस। तो ये मेन कपड़ा है और ये मैंने जो कपड़ा अब मैं खोल रही हूँ, ये लाइनिंग के लिए यूज़ करूँगी ये वाला कपड़ा। तो ये भी सेम मेज़रमेंट का है, ये देखिए सत्रह इंचेस और लंबाई इसकी आ रही है थर्टी फोर इंचेस। तो ये जो बैग बनने वाला है shopping bag, इसमें इंटरफेस का यूज़ नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसका बनाने का तरीका ही ऐसा है। आप चाहें तो थोड़ा मोटा कपड़ा भी ले सकती हैं। और ये देखिए, ये है छब्बीस इंच की स्ट्रिप जो हैंग करना है कंधों पे, और इसकी जो चौड़ाई आ रही है वो फोर पॉइंट फाइव है। तो छब्बीस और छब्बीस दोनों सेम है ये। और इसको बनाने का तरीका है क्या है, पहले सेंटर से इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर एक साइड खोल के फिर एक साइड को फोल्ड करेंगे सेंटर के साइड पे रख के, दूसरे साइड से भी उठा के सेंटर पे करेंगे और फिर सेंटर को फोल्ड कर देंगे इस तरह से और दोनों तरफ सिलाई दे देंगे। और ये मैंने कपड़ा लिया है फ्लैप के लिए, तो इसमें जिप नहीं लग रही है तो फ्लैप लगा रही हूँ मैं बंद करने के लिए। नाइन इंच लंबा है ये और चौड़ाई इसकी है फोर पॉइंट फाइव। तो ये लंबाई के साइड ही फोल्ड करेंगे इस तरह से और तीन तीनों तरफ सिलाई दे देंगे, एक तरफ छोड़ देंगे और ऊपर की तरफ थोड़ा राउंड करते हुए सिलाई देंगे। तो चलिए पहले मैं हैंगिंग स्ट्रिप के लिए सिलाई दे देती हूँ। तो दोनों साइड में सिलाई देनी है, दो सिलाई पड़ेगी। अब ये दूसरी वाली भी तैयार कर ले रही हूँ हैंगिंग स्ट्रिप, और अब मैं फ्लैप तैयार कर ले रही हूँ। तो ऊपर के साउंड राउंड करके मोड़ते हुए तीन तरफ सिलाई दे देनी है ऐसे। अब ये देखिए राउंड वाला हिस्सा जहाँ था वहाँ कटिंग मैं कर दे रही हूँ एक्स्ट्रा कपड़े की, और फिर ये कैंची की हेल्प से मैं इसको सीधा कर ले रही हूँ।
इस तरह से मैं सीधा कर ले रही हूँ और सीधा हो जाने पे आप इसको प्रेस भी करके तैयार कर सकते हैं या फिर किनारे किनारे पे टॉप स्टिच दे दीजिए जिससे कि कपड़ा अच्छे से बैठ जाए। तो मैं प्रेस करके मैंने इसको कंप्लीट कर लिया था, मैंने अलग से सिलाई नहीं दी है। अब मैं इस पर प्रेस कर लूँगी। तो ये फ्लैप भी बनके तैयार हो गया है। अब आइए मेन कपड़े पे आते हैं। तो मेन कपड़े का पहले मैं सेंटर फाइंड कर रही हूँ। इस तरह से ये मैंने सेंटर निकाल लिया इसका। सेंटर से फिर थ्री इंच एक साइड मैंने मार्क किया है, सेंटर से दूसरे साइड थ्री इंच मार्क कर दूँगी और फिर एक हैंगिंग स्ट्रिप उठाऊँगी और अगल-बगल के दोनों मार्क्स पे इस तरह से रखूँगी और यहाँ पर मैं फ्लैप इसी पे ज्वाइन कर रही हूँ। तो इस तरह से ये यहाँ पे तीन सिलाई देनी है, एक स्ट्रेट देंगे तीनों सिल जाएगी। दूसरी हैंगिंग स्ट्रिप उठाऊंगी, इधर ज्वाइन करूंगी। तो इस पे भी यहाँ पर भी सेंटर निकाल ले रही हूँ। सेंटर से तीन इंच एक साइड, सेंटर से तीन इंच दूसरे साइड पे मार्क कर लिया है मैंने। और इसी तरह जैसे पहले किया था उसी तरह ये हैंगिंग स्ट्रिप रखेंगे और एक लंबी स्ट्रेट सिलाई देनी है इसमें भी। तो चलिए सिलाई कंप्लीट करते हैं। <clears throat> तो लंबी सी स्ट्रेट लाइन से सिलाई कंप्लीट कर देंगे। दो दे दीजिएगा, दो देनी ज़रूरी है जिससे कि अच्छे से वो स्टिच हो जाए। तो ये देखिए कंप्लीट हो गई है सिलाई यहाँ पर। अब मैं लाइनिंग वाला कपड़ा उठा रही हूँ और इसको ये देखिए राइट साइड और ऊपर रॉन्ग साइड है और ये जो राइट साइड है, राइट साइड से राइट साइड मिलाते हुए इसको रख देना है, यानी कि उल्टा साइड ऊपर की तरफ है और सीधा साइड अंदर की तरफ है, कपड़े से लगा हुआ नीचे वाले। तो इस तरह से चारों तरफ अच्छे से फैला दूंगी मैं और पिन अप कर दूंगी चारों तरफ। और बीच का इतना हिस्सा यहाँ पर मैं छोड़ दूंगी क्योंकि ये सिलाई देने के बाद इसको पलटना है, उसको बाद में सिल देना है। फिर पहले इतना छोड़ देना है, छोड़ के मैं चारों तरफ सिलाई कंप्लीट करूँगी। पहले इतना हिस्सा छोड़ना है। ये देखिए पिन से मैंने सब लगा दिया है, इसको स्टेबल कर दिया है पिन से। चलिए सिलाई दे देते हैं इस पर।
ये देखिए सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो गई है लगभग। तो अब सिलाई हो चुकी है। तो यहाँ से जहाँ से मैंने ये कपड़ा छोड़ा था, नहीं सिला है, वहाँ से मैं इसको पलट लूँगी, सीधा कर लूँगी मतलब। पहले कॉर्नर्स को उठा के, चारों कॉर्नर्स को उठा के बाहर कर लूँगी, फिर कपड़ा आसानी से पलट जाएगा इस तरह से। अब इसको अच्छे से धीरे धीरे निकालते हुए और इसको पलट लिया है मैंने अच्छे से। और ये देखिए कॉर्नर को अच्छे से सीधा कर लेंगे, इसको मतलब निकाल लेंगे। देखिए निकालना ज़रूरी है तो नहीं तो शेप फिर अच्छा नहीं निकलेगा। तो अच्छे से कॉर्नर को निकाल लिया मैंने और जहाँ से ये सिलाई मैंने खुली रखी थी इसको भी सिल लेंगे और फिर टॉप स्टिच दे देंगे चारों तरफ। तो ये देखिए खुला हुआ हिस्सा मैंने सिल दिया है। अब ये टॉप स्टिच चारों तरफ दे देंगे ना, कि जिससे कि कपड़ा अच्छे से ज्वाइन हो जाए दोनों। तो एक पैर की टॉप स्टिच दे देती हूँ मैं यहाँ पर। टॉप स्टिच कंप्लीट हो गई है, देखिए अच्छे से कपड़ा ज्वाइन हो चुका है। मैंने हल्की सी प्रेस भी कर दी जिससे कि अच्छे से ये बैठ जाए कपड़ा दोनों साथ में। अब ये देखिए जो मेन कपड़ा है वो अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे दोनों साइड से, और कितना फोल्ड करना है ये देख लीजिए। ये दो इंच का फोल्ड दिया है मैंने, दो इंच इधर से और दो इंच इधर से। फोल्ड देने के बाद किनारे किनारे एक पैर की सिलाई दे देंगे इस तरह से। चलिए एक पैर की सिलाई ये दे रही हूँ मैं यहाँ पर कॉर्नर पे, और पूरी लंबाई में देनी है जितना बड़ा कपड़ा है। तो ये कंप्लीट हो गई है सिलाई। अब इसको ओपन करते हैं, खोलते हैं, मतलब सिलाई नहीं खोलते हैं, मतलब ये कपड़ा ओपन करते हैं इस तरह से। और ये अंदर की तरफ मोड़ लिया है उल्टे साइड में मैंने। उल्टे साइड में मोड़ने पर अब किनारे की सिलाई दे देंगे, जिससे कि पूरा बैग बन के तैयार होगा। तो ये किनारे की सिलाई भी दे देती हूँ मैं दोनों साइड पे। आप चाहें तो डबल कर लीजिए, जिससे मजबूती आ जाएगी अच्छे से।
तो दोनों सिलाई लगभग पड़ चुकी हैं। ये देखिए, सिलाई पड़ गई है देखिए। और अब ये कॉर्नर का हिस्सा उठाएँगे, इसको इस तरह से फैलाएँगे और फैलाने के बाद इसको नापेंगे थ्री इंच के लिए। थ्री इंच पे एक चौक से लाइन स्ट्रेट खींचेंगे और उस पर पिन से रोक लेंगे उसे। मतलब दोनों कपड़ा ज्वाइन कर देंगे पिन से। इस तरह से दूसरे साइड भी, दूसरे कॉर्नर को भी इस तरह से फैलाएँगे और थ्री इंच पे इसको चौक से खींच के कपड़ा वहाँ पर और दो पिन लगा के इसको स्टेबल कर देंगे और इस पर सिलाई दे देंगे। तो एक या दो जो भी चाहिए सिलाई दे दीजिए इस पर ये देखिए कॉर्नर तैयार हो चुके हैं। अब ये कॉर्नर ऐसे खुले खुले अच्छे नहीं लगेंगे ना तो फिर इसको क्या करेंगे कि इसके कॉर्नर के टिप को साइड में लाकर और दो तीन टॉक, टाके लगा देंगे सुई से ही। सिलाई यहाँ पे मशीन से नहीं हो पाएगी, दो टाके लगा दीजिए तो जिससे कि ये लुक अच्छा निकल के आएगा इसका। तो बस यहीं पे टिप पर ही देनी है सिलाई। तो टाके से इसको कनेक्ट कर दिया है साइड में मैंने और ये दूसरे वाले कॉर्नर को भी साइड से कनेक्ट कर देना है। तो ये दोनों कंप्लीट हो चुका है। अब मैं बैग को सीधा करती हूँ। देखिए बैग मेरा सीधा हो गया, कितना अच्छा बॉटम बन के तैयार हुआ है ये देखिए। नॉर्मल सा बॉटम बन के तैयार हुआ है और साइड्स की फिनिशिंग तो बहुत ही अच्छी आ गई है। ये देखिए, साइड्स में जो सिलाई डाली थी ना मोड़ के दो इंच वाली, उससे। ये देखिए बॉटम कितना अच्छा है इसका। और ये साइड में देखिए कितनी अच्छा मतलब एक डिज़ाइन सी बन गई है। ये देखिए दो, मैंने एक टिच बटन लिया है, अब ये फ्लैप पे कनेक्ट करेंगे ना, फ्लैप को बंद करना है। तो इस तरह से चिट बटन लगा के खोल बंद कर सकते हैं, ऊपर से शो बटन लगा देंगे। तो यहाँ पर चिट बटन लगा दिया है मैंने और इस तरह से खोलेंगे, बंद कर सकते हैं इस तरह से। तो बैग पूरा बन के तैयार हो गया है, बहुत अच्छा shopping bag बना हुआ है। ऑल पर्पज यूज़ कर सकते हैं, ग्रॉसरी लाना, क्लोथ्स लाना, कुछ भी लाना मतलब कभी आप यूज़ करना चाहें तो इसको पलट के भी यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि इसका अंदर का भी लुक बहुत अच्छा निकल के आया है।
इस बैग में इंटरफेस यूज़ नहीं किया है तो चाहे तो थोड़ा थिक कपड़े से बनाइए तो इसका लुक और अच्छा निकल के आएगा और अच्छी मजबूती भी देगा। और मैंने तो नॉर्मल कपड़े से बनाया है, लेकिन तब भी काफ़ी अच्छा मोटा बन के तैयार हुआ है ये। ये देखिए, और बॉटम तो इसका बहुत ही अच्छा वाइट बन के तैयार हुआ है। और एक न्यू शेप में ये बना हुआ है, बहुत सुंदर इसकी लुकिंग है। So thank you watching friends, please अगर नए आए हैं subscribe my channel. Thank you.